Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज के दिन के लिए जो परमेश्वर ने खैरियत से गुजारा। रात का समय है, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और इस समय मैं बेंगलोर में हूँ। मैं एक काम के सिलसिले से यहाँ पर आया हूँ। अपने बेटे को एक मेडिकल कॉलेज में मैंने एडमिशन कराना है, इसलिए मैं यहाँ पर आया हूँ। और यहाँ पर वीडियो बनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। मुझे, मेरे, मुझे ये विश्वास है कि आप इसमें मेरा साथ देंगे। इग्नोर कीजिएगा उन सारी बातों को, जैसे शेडो आ रहा है इसको इग्नोर कीजिएगा और लाइटिंग को इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि आपको सिर्फ वचन पर ध्यान देना है। Praise the Lord. ये जो वचन है आज का, ये बहुत महत्वपूर्ण है। पूरा वचन सुनिएगा और समझिएगा कि परमेश्वर का वचन क्या हमें समझा रहा है। Praise the Lord. तो आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूँ प्रभु आज के दिन के लिए। प्रभु जी, आज का वचन शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिलो दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा, मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ, यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो छोटा सा वचन है, ध्यान से सुनिएगा। और वचन है हमारे परदेसी होने का। जब हम कहीं, क्योंकि मैं आज परदेश में हूँ, दिल्ली का रहने वाला हूँ, लेकिन मैं बेंगलोर आया हूँ, तो एक ऐसी परिस्थिति बनी है जैसे मैं यहाँ पर परदेसी हूँ। तो हम परदेसियों के विषय में जानें कि उनकी जो दुविधा है वो क्या होती है। हम देखते हैं जब हम पर, परमेश्वर के वचन में हम पढ़ेंगे भजन संहिता 119 अध्याय और उसका 19 पद। भजन संहिता 119 अध्याय और उसका 19 पद, यहाँ लिखा है, मैं तो पृथ्वी पर परदेसी हूँ, अपनी आज्ञाओं को मुझसे छिपाए ना रख। मैं पृथ्वी पर परदेसी हूँ। बोलिए हाथ उठा करके, प्रभु मैं पृथ्वी पर परदेसी हूँ। हाँ, मैं, आप, हर मनुष्य पृथ्वी पर परदेसी है। हमारा देश तो स्वर्ग में है, जो उस लायक होगा वही वहाँ पर जाने पाएगा। तो हम पृथ्वी पर रहते हुए अपना परदेसी होने का समय कैसे बिताएं, कैसे बिताएं हम? क्योंकि जब हम संसार में रह रहे हैं तो हमें इस बात को अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि हम इस संसार के नहीं हैं।
हमारा संसार, हमारा घर, हमारा स्वदेश वो है स्वर्ग, जहाँ पर परमेश्वर विराजमान है। भजन संहिता 115 अध्याय उसके 3 पद में लिखा है, हमारा परमेश्वर तो स्वर्ग में है, उसने जो चाहा वही किया। Praise the Lord. तो ये जो वचन है ये यहाँ लिखा है भजन संहिता 119 के 19 पद में कि मैं तो पृथ्वी पर परदेसी हूँ, अपनी आज्ञाओं को मुझसे छिपाए ना रख। सच में दोस्तों, हम लोग इस पृथ्वी पर परदेसी हैं, तो हम कैसे इस संसार में अपने दिनों को काटें। वचन में लिखा है कि परदेसी होने का समय भय के साथ हम गुजारें। हम जान गए हैं कि हम इस संसार में परदेसी हैं, तो वो समय, जितने भी समय हम पृथ्वी पर रहते हैं, हम परमेश्वर के भय में गुजारें, क्योंकि हमने रहना तो उसी के साथ है। आइए देखेंगे एक संत पौलुस इस विषय में क्या कहते हैं। दूसरा कुरिन्थियों 5 अध्याय पहले पद से मैं पढ़ूंगा। यहाँ लिखा है, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा, कि जब हमारा पृथ्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बनाया हुआ घर नहीं परंतु चिरस्थायी है। ये डेरा सरीखा घर इस शरीर के विषय में संत पौलुस ने कहा है कि ये गिराया जाएगा, ये नाश हो जाएगा, ये ख़त्म हो जाएगा। तो लिखा है यहाँ पर कि ये डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर, जो हमें परमेश्वर की ओर से एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों का बनाया हुआ नहीं पर परंतु चिरस्थायी है। चिरस्थायी का मतलब है लंबी जिंदगी, जो स्थायी है, जो ख़त्म नहीं होता, वो शरीर हमको मिलने वाला है। लिखा है 2 आयत में, इसमें तो हम कह कराते और बड़ी लालसा रखते हैं कि अपने स्वर्गीय घर को पहन लें, कि इससे पहनने से हम नंगे ना पाए जाएं। हम स्वर्गीय घर को पहन लें। और लिखा है आगे 4 आयत में, और हम इस डेरे में रहते हुए बोझ से दबे कराहते रहते हैं, क्योंकि हम उतारना नहीं वरन पह-, और पहनना चाहते हैं, ताकि वह जो मरणहार है जीवन में डूब जाए। कहने का मतलब ये है कि जो हमारी देह है, ये हमारा डेरा सरीका एक घर है। डेरा का मतलब होता है आज यहाँ कल वहाँ परसों वहाँ, एक परदेसी के समान। हम इस पृथ्वी पर परदेसी हैं। हमारा देश कहाँ पर है? स्वर्ग में है। तो जब हम परदेसी हैं तो यहाँ पर हमें अपने समय को बड़े ही भय के साथ गुजारना होगा।
यदि हम परमेश्वर के भय में होकर चलेंगे तो निश्चित हम अपने उस स्वर्गीय घर में जो हमें मिलने वाला है, एक ऐसी देह जो चिरस्थायी होगी। इस शरीर में हम परदेसी हैं, इस संसार में हम परदेसी हैं, इसीलिए हम एक चिरस्थायी घर की कामना करें, एक ऐसे शरीर की कामना करें जो नाशमान नहीं होगा, वो चिरस्थायी होगा। ऐसी देह हमें मिलने वाली है जिसे कहा जाता है ग्लोरीफाई बॉडी, आत्मिक देह, वो हमको मिलने वाली है। तो उस, उसकी लालसा अगर हम करते हैं, अगर वो देह हमको चाहिए, तो हमें परमेश्वर के इस संसार में भय के साथ, परमेश्वर के भय के साथ अपने जीवन को बिताना होगा, क्योंकि वचन में लिखा है कि मैं तो पृथ्वी पर परदेसी हूँ। अगर हम पृथ्वी पर परदेसी हैं तो इसका मतलब हमारा देश स्वर्ग है, हमें वहाँ पर जाना है, हमें तैयारी करनी है स्वर्ग में जाने की, हमें यीशु मसीह के आगमन की तैयारी करनी है, हमें लोगों को भी तैयार करना है, हमें अपने परिवार को भी तैयार करना है, ताकि हम अकेले नहीं, हमारा परिवार, हमारे जानकार, हमारे अजीज़, हमारे दोस्त हमारे साथ उस जगह रहें जहाँ पर प्रभु हमको लेकर जाने वाला है। Praise the Lord. आइए आखिर में एक वचन पढ़ के मैं समाप्त करूंगा। दूसरा पतरस तीन अध्याय चौदह पद लिखा है, इसलिए हे प्रियो, जबकि तुम इन बातों की आस देखते हो तो यत्न करो कि तुम शांति से उसके सामने निष्कलंक और निर्दोष ठहरो। इस प्रकार से इस डेरे सरीखे घर में हम रहें, परदेसी होने का समय हम भय के साथ गुजारें, ताकि हम परमेश्वर के साथ उस जगह पर जो हमारा घर है वहाँ पर हम परमेश्वर के साथ रह सकें। हमें वहाँ जाना है तो ये जगह जो जहाँ पर हम रह रहे हैं ये हमारे लिए परदेश है, हमारा देश तो स्वर्ग में है। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर मुझे बताइएगा। इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए और मुझे बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। मेरे साथ शामिल हो जाइए मेरी मुहिम में, जिसका स्लोगन है जिद है सच को फैलाने की। यदि आप भी ज़िद्दी हैं तो लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में कि हाँ ब्रदर, मैं आपके साथ हूँ, मुझे ज़िद है सच को, परमेश्वर के वचन को फैलाने की। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Praise the Lord.